Hi guys, welcome to my channel Education File और आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Educational Philosophy of G2 Chris Murthy जी के बारे में तो ये particular topic है B.A.D. में और M.A.D. में B.A.D. में सभी के नहीं है कही कही universities में है तो जिसके भी ये topic है आप देख सकते हो ये video तो जल्दी से देखती है क्या कहा था Chris Murthy जी ने Education के बारे में ये सिक्षा के बारे में सिक्षा के क्या उद्देश होने चाहिए Education में curriculum कैसा होना चाहिए Teachers कैसे होने चाहिए और overall purpose क्या होना चाहिए हमारी सिक्षा का या Education का ठीक है तो आगे से बढ़ने से पहले अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना और चैनल को सब्स्क्राइब करना चलो तो Chris Murthy जी को जाना जाता है एक philosopher के तोर पे एक दार्षनिक के तोर पे एक modern Indian thinker के तोर पे ये एक writer भी थे जोने कही किताबे लिखी है और एक spiritual orator थे और speaker थे ठीक है इनका जनम हुआ था 11th May 1895 को और इनका देहान हुआ था 17 February 1986 को इनके पिता जी का नाम था नारायनिया माता जी का नाम था संजी उम्मा और ब्रदर का नाम था नित्यानन्दा या नित्य कहते थे और इनकी life में ये माना जाता है कि Theosophical Society का बहुत ही जादा impact है और जो Dr. Annie Besant थी ये क्रिसमूर्थी जी की और इनके भाई की guardian भी थी मतलब एक मा जैसा figure था क्रिसमूर्थी जी के लिए Annie Besant जी तो जब ये 15 साल के थी तो Annie Besant के साथ ये चले गए थी इंग्लेंड और वहाँ पे 10-11 साल तक रहे थे ठीक है और 1911 में कहा जाता है इन्होंने अपना पहला lecture दिया था काफी लोगों को सामने और जब इनके brother की death हो गई तो ये बहुत ही जादा human existence के बारे में सोचने लगे और इनका mind बहुत ही ज़्यादा spirituality के तरफ बढ़ गया कई बार होता है ना जब हमारे past के लोग या हमारे बहुत ही ज़्यादा करीबी लोग जब चले जाते हैं तो individual बहुत ज़्यादा सोचने लगता है कि human existence के है हम क्यों आये धरती पे तो वही चीज़े होती है और वही चीज़े क्रिस्ण मूर्ती जी के साथ भी हुई थी तो अब हुआ क्या डॉक्टर एनी बैसेड ने क्रिस्ण मूर्ती जी को 7th disciple गोसित किया लेकिन क्रिस्ण मूर्ती जी ने सब कुछ त्याग दिया और जो भी सब पैसे थे वो सब डोनेट कर दिया डोनर्स को मलब ये Theosophical Society के लीडर नहीं बने सब कुछ इन्होंने त्याग के इन्होंने का कि मैं free रहना चाता हूँ किसी भी religion से उपर और किसी भी bound nation से दूर इसलिए इन्होंने सब ही पद त्याग दिये और बिल्कुल free रहने लगे अलग रहने लगे ठीक है ये क्या कहते थी ये कहते थी कि technical education के साथ सिख्षा ऐसी होनी चाहिए कि बच्ची की mental growth, physical growth, social growth, spiritual growth हो और बच्चा अपने आपको या कोई individual अपने आपको पहचान सके तो इनका जो दर्शन था इनके जो philosophy है वो माने जाती है कि क्या क्या विशेष्टा थी उसमें humanism था मतलब मानवतावादी थे individualism था वैक्टिवाद था universalism था मतलब सार भौमिकता थी कि सभी लोग अच्छे से रहें एक humanity रहे और spirituallyism था मतलब अध्यात्मवाद भी था और कुल मिला के ये कहना जाते थी कि जो एक individual है वो सभी तरह से grow करें मतलब holistic development हो एक whole individual बने पढ़ाई के बाद इन्होंने कहा कि केवल knowledge grab करना ही पढ़ना नहीं है अपने आपको पैचानना अपनी society को पैचानना और एक humanity के साथ रहना सिख्छा का main उद्देश से होना चाहिए इन्होंने formal education या conventional education हासिल नहीं की थी लेकिन still ये बहुत ही great philosopher है और अपने concept के लिए अपने alternative education के लिए बहुत ही ज़्यादा famous है ठीक है Theosophical society नहीं इनको कहा था world teacher लेकिन उन्होंने ये सभी उपादी त्याग दी चलो अब education पे क्रिस मूर्ती जी का क्या भी हुए तो सिख्छा को ये किस तरह से देखते थी सिख्छा को ये देखती थी कि सिख्छा का उद्देश ये होना चाहिए वो right education provide करें right education का मतलब ये होता है कि जिसमें किसी भी तरह का discrimination ना हो कोई भी bias ना हो मतलब personality ना हो कोई ऐसा मानता ना हो society में और right education के दुरू हम सभी social levels को खतम कर सकते हैं और पूरे life इन्होंने right education हासिल करने के लिए ही बात करी या अपने विचार रखे right education के जिरी क्रिस मूर्ती जी कहना चाहते थी कि हम अपने आपको अच्छे से पैचान सकें समझ सकें और life को understand कर सकें कि हमारी life का मतलब क्या है right education का मतलब क्या है कि true to ourselves कि हमने कैवल knowledge के लिए नहीं पढ़ा है हमने इसलिए पढ़ा है ताकि हम उस knowledge को हर एक जगा apply कर सकें और holistic development कर सकें अपने आप में ही right education का मतलब ये भी है कि हम अच्छे से बच्चों को environment दे सकें जिसमें बच्चा बहुत अच्छे से या उसका जो भी fullest potential है मतलब सबसे ज़ादा अच्छे तरीके से वो grow कर पाए जितनी उसकी छमता है और एक complete human being बने जिसके अंदर सभी गुण हो ठीक है मतलब self consciousness हो awakening of intelligence हो transformation of self हो अपने आपको change कर सकें और एक society को change कर सके social transformation की तरब भी बढ़ सकें ठीक है तो right education का मतलब ये है क्रिस्न मूर्ती जी की नजर में चलो अब सिक्षा के aims क्या होनी चाहिए तो सिक्षा के aim या उद्देश ये होनी चाहिए इन्होंने कहा कि सिक्षा integrated होनी चाहिए मतलब सभी चाज़े उसमें होनी चाहिए ऐसा ना हो कि केवल हम उसको information नहीं provide करते रहे किसी particular subject की उसमें social, moral, spiritual सभी चीज़े होनी चाहिए उन्होंने कहा कि men और women का free होना बहुत ही जरूरी है सभी तरह के डर से ठीक है जब हम में डर नहीं रहता तब ही हम बहुत जाद अच्छी तरीकी से grow करते हैं इन्होंने कहा कि केवल information को grab करना और केवल knowledge को acquire करना या हासिल करना सिक्षा को देश नहीं होना चाहिए सिक्षा ऐसी होनी चाहिए जिससे हम transformative changes ला सकें सुधार कर सकें और transformative मतलब परिवर्तन कारी सुधार ला सकें society में और अपने जीवन में education ऐसा होना चाहिए कि holistic development हो एक whole person बन सकें ठीक है मतलब उसकी overall personality निखर सके increase हो सके सिक्षा का ये भी मतलब नहीं होना चाहिए कि केवल jobs के लिए हमें पढ़ना है सिक्षा का मतलब ये होना चाहिए कि हम life का अच्छे से meaning तला सकें और वो meaning कब आएगा जब हम बिलकुल डरेंगे नहीं और हमें जो चाहिए वो हासिल करेंगे through proper और right education ठीक है और learning क्या होती है lifelong होती है पूरी life हम कुछ न कुछ अच्छा सीखते रहें तो ये थी aims of education अब तो अब देखते हैं curriculum कैसा होना चाहिए Chris Murti जी के according तो इन्होंने कहा कि हमें सुनना बहुत अच्छे से आना चाहिए या art of listening होनी चाहिए ठीक है जब हम अच्छे से किसी को सुनते हैं तो हम सामने वाले person से बहुत ही जादा अच्छे तरीके से connect हो सकते हैं ठीक है इन्होंने कहा कि सिख्छा या करिकुलम ऐसा होने चाहिए जो comprehensive हो व्यापक हो जो all around development करे बच्चोंगे करिकुलम ऐसा होने चाहिए कि जो भी बच्चों के natural interest है न उनको बढ़ावा दे सके उनको और अच्छे से develop कर सके और उनको जो भी उनके aim है वहां तक कोचाने में उनकी मदद कर सके करिकुलम ऐसा होने चाहिए जिससे की बच्चे fearless बन सके और उनमें एक critical thinking आये मतलब कहन सोच करने की छमता आये problem solving attitude आये इन्होंने कहा कि अगर knowledge में या ज्यान में love नहीं एक प्रेम नहीं इसने नहीं है वो बहुत ही ज़्यादा harmful हो सकता है इसलिए इन्होंने कहा कि जो भी particular है curriculum है उसमें humanity और goodness के बारे में सिखाना एक अच्छा वैवार करने के बारे में सिखाना आपस में एक helping nature होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है चलो देना आते हैं role of teachers तो teacher का क्या role होना चाहिए इन्होंने कहा कि teacher खुद भी free होना चाहिए सभी इस तरह के traditional patterns से जो भी personalities हैं bias हैं जो भी prejudice हैं उन सभी चीजों से इक अध्यापक free होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है जब teacher free होगा तभी वो अपने बच्चों को और ज़्यादा ची तरीके से पढ़ा पाएगा teacher को बच्चों की help करनी होगी ताकि बच्ची अपने आपको पहचान सके कि उनकी real interest क्या है life में वो करना क्या चाहते हैं अंदर से teacher के duty बनती है कि teacher हमेशा right education provide करे in the sense कि बच्चे अपने आपको पहचाने दूसरों को पहचाने और society को आगे ले जाए teacher की ये duty बनती है कि किसी भी तरह की partiality ना हो और सभी बच्चों को equally importance मिले या equality का सिध्धान दो ठीक है teacher ही ऐसा इंसान है जो कि student को motivate कर सकता है और बच्चों intrinsic तोर पे अतलब आंतिक तोर पे motivation लाने में help पर सकता है ताकि जो भी उन्हें life बनना है वो बन सके ठीक है क्योंकि देखो external motivation थोड़ी देर तक काम करता है लेकिन किसी बच्चे में अगर अंदर से ही बहुत जादा भूख है कोई चीज हासिल करने के लिए बहुत ही जादा वो motivated है किसी चीज को हासिल करने के लिए देन वो मेहनत करके खुद achieve कर सकता है लेकिन उसको चिंगारी की या ignition की जरूरत है जो कि यहाँ पे कर सकता है educator या एक teacher टीचर को बच्चों को help करता है कि वो भुधिमान बने और सत्त की तरफ आगे बढ़े ठीक है और बच्चों के साथ teachers को भी एक lifelong learner होना पड़ेगा और यह सही भी है क्योंकि student के साथ बच्चे भी सीखते हैं कि किस तरह से अलग-अलग बच्चों को बढ़ाना है सभी बच्चों की सभी students की needs सा लग-अलग होती है और बच्चों के साथ एक teacher भी पुरी life grow करता रहता है ठीक है नए-नए चीजे सीखता है कैसे उनको apply करना है कैसे पढ़ाना है वो सभी चीजे सीखता रहता है अच्छा educator वही है जो की lifelong learning करता है और अपने आपको केवल एक learner ही समझता है चलो discipline कैसा होना चीजे तो discipline यानुसासन के बारे में इन्होंने कहाई है कि discipline ऐसा होना चीजे कि जहांपे student सभी free हो जब बच्चे free होंगे तो सबसे ज़्यादा वो grow करेंगे ठीक है और सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से सीखेंगे तो schools कैसा होना चाहिए क्रिस्ट मूर्ती जी के according तो ये चाहते हैं देगे school बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो और उसमें कमी बच्चे है मतलब बहुत less amount हो students का school का environment हमेशा humidity वाला होना चाहिए एक प्यार होना चाहिए मतलब असनी होना चाहिए और आनंद या joy school में होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है बच्चे घर जैसा समझे school ऐसा होना चाहिए जहाँ पे बच्चे समझें कि वो उनका घर ही है क्योंकि बच्चे सबसे ज़्यादा fearless अपने घर पे ही होते हैं और सबसे ज़्यादा grow भी अपने घर पे करते है जब school को भी ऐसा होना चाहिए fearless environment होना चाहिए जहाँ पे बच्चे अच्छे से grow कर पाए school को हमेशा ये सिखाना चाहिए कि learning कैसे learn करनी है मतलब school में ये सिखाना चाहिए कि learning to learn कि सीखना है लेकिन कैसे सीखना है बहुत अच्छे तरीके से वो सभी चेज़े school में बताई जाने चाहिए ऐसी practice को promote करना चाहिए ठीक है तो सीखते तो हैं लेकिन सीखना अगर आ जाए कि किस तरह से सीखना है तो वो बहुत ही ज़्यादा easy हो जाता है फिर school का हमेशा focus होना चाहिए कि holistic development हो holistic का मतलब होता है कि all around development हो उसकी physical, mental, social, spiritual development हो ठीक है चलो जब इन्होंने theosophical society का जो बत था वो चोड़ा था इन्होंने का था कि I want to free man from chains and fear कि मैं अपनी बंदिसों से और अपनी ड़्ट से दूर होना जाता हूँ I am not finding a new religion मैं कोई नया religion find नहीं कर रहा हूँ My only purpose is to free man completely कि मेरा केवल एक उद्देश है कि मैं एक free इंसान की तरह या सौतंत्र इंसान की तरह घूमना जाता हूँ अपना पूरा जीवन वैतीद करना जाता हूँ ठीक है और ये इनका quote है एक कि truth इजे pathless land तो इस एक साथ हमने educational philosophy पढ़ ली जिद्दू क्रिस्न मूर्थी जी की तो मैं पहले बता दूँ इनका बहुत ही लंबा जीवन राय तो सभी चीजों के बारे में यहां पढ़ना is not possible क्योंकि 15 मिनट के वीडियो में हम इनकी केवल आउटलाइन ही पढ़ सकते हैं ठीक है अगर आपको और ज़्यादा पढ़ना है तो प्लीज आप इन references में जाके पढ़ लेना मैं इनका description box में link दे दूँगा तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज अप्लाइ कर सकते हो चानल को subscribe कर सकते हो feature notification के लिए दबा सकते हो bell icon मिलते हैं next video में till then bye bye take care